वीडियो में दोस्तों आप सबके लिए एक और शानदार खुशखबरी यहाँ पे लेके आ गए। जो भी nhm के तहत कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स जॉब कर रहे हैं दोस्तों, उनके लिए शानदार जो है अपडेट आपके लिए बताने वाले हैं। अब आपकी जो सैलरी रहने वाली है दोस्तों, जिस तरीके से आपको पहले जो सैलरी दी जाती थी पच्चीस प्लस पंद्रह करके, इस तरीके से आपकी जो सैलरी चालीस हज़ार हो रही थी, लेकिन अभी जो है नई गाइडलाइंस जारी हो चुकी है। ठीक है, कौन से स्टेट में हुई है ये हम आपको बाद में बताएंगे, लेकिन इसमें आपकी सैलरी दोस्तों बत्तीस हज़ार है और इंसेंटिव आठ हज़ार है। साथ ही कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स के कार्यों में भी बड़ा बदलाव किया गया है, यानी कि उनको अच्छे तरीके से और सरल किया गया है। पहले जो है बताना चाहेंगे आपको थोड़ी कन्फ्यूज़न रहती थी, लेकिन अभी जो नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है और साथ ही जो है गाइडलाइन के साथ ही CHO एक अच्छे मिशन की ओर, ठीक है, यानी कि परमानेंट की दिशा में आप सबको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। ठीक है, ऑफिशियल गाइडलाइन हम आपको दिखाएंगे। जैसा कि मैंने आपको सारी information जो आती रहती हैं वो सारी अपडेट मैंने आपको बता रखी हैं। nhm की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग भी बताया था और जो कैडर बना हुआ था उसके बारे में भी मैंने आपको बताया था। ठीक है, तो उसी तरीके से जो अभी चेंज किया गया है उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। डियर स्टूडेंट्स, जैसा आप देख पा रहे हैं अभी अभी जो है इसके दिशा निर्देश जारी हो चुके हैं और आप लोगों के लिए बहुत ही शानदार अपडेट है। यहाँ पे आप सब लोग देखेंगे अधिकतम आठ हज़ार प्रति माह की दर से आपका जो है पीबीआई यानी कि परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव रहने वाला है। ठीक है, उसी के साथ में आपकी जो सैलरी है दोस्तों वो बत्तीस हज़ार रहने वाली, जो कि मैंने आपको पहले वाले में पहले वीडियोस में बता दी। दोस्तों अगर स्टेट की बात करें तो ये सबसे पहले कहाँ हुआ है, कहाँ पे जो है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स के लिए शानदार अपॉर्चुनिटी है जो निकाली गई है, वो दोस्तों स्वास्थ्य राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार के द्वारा जो है जारी किया गया है। अब देखिए इसके बारे में आपको विस्तार से जानकारी दूंगा। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स एवं एएनएम आशा के परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव तथा टीम बेस्ड इंसेंटिव के भुगतान से संबंधित दिशा निर्देश यहाँ पे जारी किए गए हैं। जिस तरीके से मैंने आपको पिछले जो वीडियोस में बता रखा है उसी के साथ में कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स जो है हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर काम करता है, उसी के साथ में एएनएम होती है। ठीक है, और जो आशाएं फील्ड का काम करती हैं, तो उनके यहाँ पे जो इंसेंटिव का जो भुगतान है किस तरीके से किए जाना है वो इसमें आपको बताया गया है। ठीक है, अब देखिए जो पहले मैंने आपको बताया था कम CHO के जितने भी इंडिकेटर थे, पहले जो पंद्रह इंडिकेटर थे, ठीक है, अभी इनको चेंज करके कम कर दिया गया है। साथ ही जो है हज़ार रुपये के अकॉर्डिंग जो है उनको इंसेंटिव दिया जाता था, लेकिन अभी इसकी गाइडलाइन चेंज हुई है, वो मैं आपको बताता हूँ नीचे। ठीक है, तो ये जो है आपकी ठीक है, इस तरीके से आपको जो मैंने बता रखा है कि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की जो दोस्तों सैलरी में इंक्रीजमेंट हुआ है, यानी कि उसमें बढ़ाया गया है। अब कितनी सैलरी हो गई है, बत्तीस, ठीक है, पहले कितनी थी, पच्चीस, ठीक है, पच्चीस हज़ार थी, ठीक है। अब साथ ही दोस्तों इंसेंटिव कम कर दिया है, लेकिन और यहाँ पे इंसेंटिव ज़्यादा था, अब कम कर दिया है, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों अच्छी सैलरी है और आपका इंक्रीजमेंट भी इसी सैलरी पर बेसिक रहने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छा आपके लिए अपडेट है ये, ठीक है। अब देखिए किस तरीके से जो है आप सबके लिए इंडिकेटर को डिवाइड किया गया है। ये ए एन एम के हो जाते हैं, उसी के साथ में यहाँ पे आप देखेंगे, ठीक है, देखिए जिस तरीके से आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इंडिकेटर को चेंज किया है दोस्तों। जैसे कि ओपीडी पहले आपको करनी थी, लेकिन अभी जो ओपीडी के क्राइटेरिया चेंज हुए हैं, ई संजीवनी ओपीडी और ई संजीवनी जो है ऐप के माध्यम से करना होगा। उसके साथ ही आपको जो है डेली रिपोर्टिंग भी करनी होगी और उसी के अकॉर्डिंग जो है पहले जो क्राइटेरिया थे उसके अकॉर्डिंग ही दोबारा नए बनाए गए हैं। लेकिन ये दोस्तों आपके लिए बहुत सरल हैं और साथ ही जन आरोग्य समिति के द्वारा भी यहाँ पे जो आपको देखने को मिलेंगे। इस तरीके से आपकी जो है सैलरी दोस्तों पूरी जो है इंसेंटिव जो है आठ हज़ार होने वाला है, ठीक है। किस तरीके से देखिए कितना कितना आपको क्या करना है, आपको जो ओपीडी करनी है प्यारे दोस्तों, यहाँ पे चार सौ ओपीडी कंप्लीट करनी है और जो आपकी एनसीडी वो टेली कंसल्टेशन रहेगी वो एक सौ बीस है। इस तरीके से आपको और जो रिपोर्टिंग किस किस तरीके से देनी है उसके बारे में यहाँ पे जो है गाइडलाइंस जारी की गई है, ठीक है। इस तरीके से आपको बताया गया है दोस्तों। इसके लिए जो इंडिकेटर को मैंने आपको जो है पहले समझाया हुआ था अच्छे तरीके से, उसी के अकॉर्डिंग जो इंडिकेटर इनको बताया गया है। यहाँ पे बस इतना है कि आपका जो टारगेट है वो थोड़ा कम हो गया है और कहीं-कहीं टारगेट थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है, ठीक है। जैसे आप मान के चलिए यहाँ पे जे ए एस जोड़ दिया गया है मीटिंग रजिस्टर, पहले आपके जे एस नहीं, जन्नी वो सॉरी <clears throat> जन आरोग्य समिति जो है पहले नहीं थी, अब आपकी ये करनी पड़ेगी और आपको इसके तहत आपको पंद्रह सौ रुपये एक्स्ट्रा मिलेंगे जो कि इंडिकेटरों में ही शामिल हैं, ठीक है। और देखिए इस तरीके से आपको हज़ार हज़ार और पाँच सौ पाँच सौ पंद्रह सौ पाँच सौ इस तरीके से आपका इंसेंटिव रहने वाला है, ठीक है। दोस्तों विस्तृत जानकारी के लिए मैं आपके लिए इसके सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। लेकिन अभी जो जारी की गई है ये गाइडलाइंस आपको मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, ये बिहार में जा, गाइडलाइन जारी की गई हैं जो कि बहुत ही शानदार गाइडलाइन है, ठीक है। जल्दी ही अलग अलग स्टेटों में ये गाइडलाइन जारी होंगी। जिस तरीके से आपको मैंने बता रखा है अलग अलग स्टेट के जितने भी क्राइटेरिया हैं वो सब अलग अलग हैं। जैसे कि हरियाणा में सबसे बेस्ट है, ठीक है, उसके बाद में बिहार है दोस्तों। बिहार के बाद में जो है आपको महाराष्ट्र में जो है पचपन हज़ार सैलरी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिस को दी जा रही है। उसी के तहत जो अलग अलग स्टेट के क्राइटेरिया हैं, अलग अलग जो स्टेट की पॉलिसी हैं, उसके तहत ही जो है इतनी अच्छी सेवाएँ जो community health officer प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके लिए अच्छी अच्छी फैसिलिटीज़ भी बनाई जा रही हैं। तो दोस्तों जिस स्टेट के दौरान कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स का बेनिफिट देखा जाएगा उसी के अकॉर्डिंग उनको भी सुविधाएं अच्छे से मिलती रहेंगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो दोस्तों लाइक करेंगे, वीडियो को शेयर करेंगे अपने सभी दोस्तों के साथ में जो भी community health officer हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही मैं आपके लिए बताऊँगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।